जीवन में परेशानियाँ चाहे जितनी भी हों, चिंता करने से और बड़ी हो जाती हैं, खामोश होने से काफ़ी कम हो जाती हैं, सब्र करने से ख़त्म हो जाती हैं और परमात्मा का शुक्र करने से खुशियों में बदल जाती हैं। Hello, welcome back to my YouTube channel. तो आज की मॉर्निंग हम, आज संडे है तो मॉर्निंग मेरी और पार्थ की शरारत से स्टार्ट हुई। पार्थ ने रात को लगाया था काजल तो मुझे भूत बन के डरा रहा था। मैं अपने रूम की साफ़ सफ़ाई में लगी हुई थी, अपनी बुक्स वगैरह सारी प्रिपेयर करके रख रही थी। वो आ गया बीच में, बुआ ये मुझे आपके साथ खेलना है, मुझे खेलना है। मैंने कहा बेटा मुझे साफ़ सफ़ाई करनी है, आप बाहर जाओ, बट जाने का नाम ही नहीं ले रहा था। तो मैं अपनी टेबल पे ही बैठी हुई थी, आप देख सकते हो टेबल पे बैठ के ही अपनी बुक्स, किताब, कॉपियों को समेट कर रख रही थी, साफ़ सफ़ाई कर रही थी रूम की। पर वो जिद करके मुझे बाहर ले आया, चलो बुआ जी छत पे चलना है। और भाभी ने देखो सीढ़ियों पे कितने सारे कपड़े लगा रखे। वो जिद करने लगा, नहीं बुआ जी चलो छत पे खेलेंगे। तो मैंने कहा चलो आज छत पे ही चलते हैं, संडे तो है ही। पार्थ की भी छुट्टी थी तो सीढ़ियों पे कितने सारे कपड़े डले हुए थे, वो रखे हुए हैं। तो मैंने कहा बेटा मैं तो गिर जाऊंगी, बैग को लेकर जाऊंगी तो हैवी बैग है। उसने कहा बुआ मैं लेके चलता हूँ, देखो कैसे गले में टांग लिया। बुआ की बुआ की सब फीलिंग को समझता है। और देखो बुआ की हेल्प करने के लिए कितनी मस्ती में, बुआ आप टेंशन ना लो, मैं लेके चलूँगा आपका बैग। सो हम दोनों एक दूसरे की हेल्प करते हुए छत पर पहुँच ही गए। मैंने छत पर अपनी पढ़ाई स्टडी कंप्लीट कर ली, एक दो घंटे तक पढ़ाई करती रही और पार्थ खेलता रहा। फिर उसने फिर मुझसे जिद की, वो आप खेलो मत, पढ़ाई मत करो, मेरे साथ खेल लो। तो थोड़ी मैं उसके साथ भी मस्ती की। तो आज का संडे की मॉर्निंग यहीं से हुई। भाभी ने पूरे घर के जाल वगैरह सारे मार दिए, मकड़ी वगैरह को सबको घर से बाहर निकाल दिया, धूल मिट्टी को भी भगा दिया। वो लगी हुई थी, पार्थ उन्हें कुछ करने नहीं दे रहा था, कभी इधर से कुछ बिगाड़ो कभी उधर से। बच्चे तो बच्चे ही होते हैं, तो मैं उसको लेके गई थी साथ में। अब आ गई मम्मी, तो मम्मी लेके गई हूँ उसे नहलाने के लिए। इतना शैतान है ना वो, इतनी ज़्यादा शरारत करता है, बहुत ज़्यादा। तो मैं अब पोछा लगा रही थी, पोछा लगाते लगाते मैं आपसे बातें भी कर लेती हूँ कुछ। तो ये बात है कि मेरी मम्मी है बहुत ज़्यादा मेहनती है, तो उनसे ही मैंने मेहनत करना सीखा है। अगर मैं अगर मैं ये सोचती कि मैं हैंडीकैप्ड हूँ, मुझसे कुछ नहीं होगा, तो बहुत ही ज़्यादा बेकार बात थी। मैं सारे काम कर लेती हूँ और हमें कोशिश करना चाहिए, ये सोचना नहीं चाहिए कि नहीं हमसे नहीं होगा। कैसा भी काम हो उसको करने की कोशिश करनी चाहिए। तो मैंने सारे काम करने की कोशिश किया, अब तो कुछ भी नहीं है, अब तो भाभी आ गई है ना, तो वही सब कुछ हैंडल कर लेती है। छोटी भाभी है नहीं, दो भाभी है मेरी, तो बहुत ही कम काम करने को मिलता है। इतना ये है कि सिर्फ मैं अपने ही काम करती हूँ और काम नहीं करती अब।
बट मैं कोशिश करती हूँ कि मैं करती रहूँ, क्योंकि अगर हम कोई भी काम करते हैं ना तो उससे हमारी हमारी बॉडी जो शरीर है ना, उसको बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट मिलता है। एक टाइप की ये एक्सरसाइज हो जाती है। तो ये अगर हम वैसे एक्सरसाइज नहीं करते तो काम करते करते तो हमारी एक्सरसाइज हो ही जाती है। और हमें ये संकोच नहीं करना चाहिए कि ये छोटा काम है, ये तो मैं नहीं कर सकती, बिल्कुल नहीं। मैं तो ज़रा भी नहीं सोचती, जो भी काम है खुशी खुशी करना चाहती हूँ। और ये भी डिपेंड नहीं करना चाहिए। मैं अपनी पढ़ाई भी हैंडल करती हूँ और साथ में ट्यूशन देती हूँ बच्चों को। पच्चीस छब्बीस बच्चे आते हैं शाम को, उन्हीं के साथ इतना बिज़ी रहती हूँ, बहुत ज़्यादा खुश रहती हूँ। वो सबसे ज़्यादा स्पेशल टाइम होता है मेरे लिए, इतना बहुत ही ज़्यादा। तो बात काम करते करते मैं आपसे बातें भी कर रही थी, तो अंदर का पोछा सारा हो गया था। ये बाहर गैलरी है हमारी, काफ़ी बड़ी गैलरी है। इतने में देखो मैं बहुत ज़्यादा <laughs> मतलब हैंडीकैप हूँ, थोड़ा थकावट तो होती है, लेकिन लगातार अपने काम में लगी हुई हूँ। सोचती हूँ मेहनत करेंगे तभी हम कुछ पा सकते हैं, बट सपना मेरा कुछ और ही है। मैं एक शिक्षक बनना चाहती हूँ, टीचर बनना चाहती हूँ। I want a teacher. सच मेरा एक यही सपना है कि मेहनत करके मैं कुछ कर सकूँ। मेरे मम्मी पापा की आँखों में जो सपना है ना, उस सपने को पूरा करना चाहती हूँ। अगर किसी से कुछ भी कहो ना कि ये प्रॉब्लम है तो सबको लगता है बहाना है, लेकिन मैं बहाना नहीं बनाती। मैं मेहनत करती हूँ दिल से, पर पता नहीं थोड़ा समय लगता है, सब्र करना चाहिए। देखो एक दिन अच्छा होगा ही, ये सोचकर मैं अपनी मेहनत में लगातार लगी हुई हूँ और उस पर भरोसा है। अगर भगवान देख रहे हैं ना तो मेरी मेहनत और लगन को देखकर मुझे कामयाब ज़रूर करेंगे। तो अगर कोई हमारे बारे में कुछ गलत सोचता है, अगर हम उसको समझाने जाएँगे तो हम ही गलत हैं। इसलिए किसी को कुछ समझाओ मत, जो जैसा सोच रहा है उसकी सोच है, उसको सोचने दो, अपना काम खुद करते रहो। अगर आप सही हो तो ज़माना सही है, अगर आप गलत हो तो सब गलत है। इसलिए अब घबराओ मत, हर काम खुशी खुशी करते रहो, देखा जाएगा जो होगा। अगर कोई कुछ बोलेगा तो बोलने दो, उनकी मर्ज़ी, हमें जो अच्छा लगता है हम करेंगे। अगर हम हमेशा दूसरों के बारे में, अगर वो हमारे बारे में ये सोचेगा, हमारे सच में बता रहे हैं, कभी वो इंसान खुश नहीं रह सकता। अगर दूसरों के बारे में सोच सोच कर अपनी लाइफ को पीछे धकेलता रहा या कुछ करने की कोशिश नहीं की। हाँ गलती होती है, इंसान है, हर किसी पर गलती होती है, ऐसा नहीं है कि हम गलती नहीं कर सकते। उस गलती को सुधारते हुए हमें आगे बढ़ना चाहिए। उस गलती को पकड़े हुए ऐसा नहीं है कि रोते रहो, हम कुछ नहीं कर सकते, ऐसा कुछ नहीं है। बस सुधारते हुए आगे बढ़ना चाहिए। तो हो गया मेरा पोछा। तो अब मैं नहा धो कर फ्रेश होकर अपनी पढ़ाई लिखाई करने के बाद संडे एंजॉय करूँगी। आज संडे है ना।
सो, मैं सोच रही थी आज संडे है तो एंजॉय करूँगी। आज शाम को सोच रही थी मैं वहाँ चलती हूँ प्लॉट पे, वहीं इंजॉय करके आऊँगी, क्योंकि कभी घर से बाहर तो निकलती नहीं हूँ, फ्री नहीं हो पाती हूँ ट्यूशन की वजह से। ट्यूशन में बिजी रहती हूँ ना शाम को, सुबह अपनी पढ़ाई में लगी रहती हूँ। तो मैं भाई से बोल रही थी प्लॉट पर लेके चलना। अब देखो वो कह रहा है मैं बिजी हूँ दीदी, नहीं जा पाऊँगा। कोशिश कर रही हूँ, आँख मन में सोच रही हूँ प्लीज़ ले चले तो अच्छा रहे। बैठी हुई हूँ दरवाजे पर, क्योंकि हमारी गाय बनती है ना प्लॉट पर, तो वो दूध निकालने जाता है गाय का, तो मैंने सोचा मैं भी चलूँगी। मैं उसे बनाने की कोशिश कर रही थी, I hope चलो वो मान गया। I am so happy. So भाई मान गया, हम पहुंच गए प्लॉट पर। पर उसने आने से पहले ही शर्त रख ली थी, मैं गाय का दूध निकालते ही आऊँगा, क्योंकि दीदी आज मैं बहुत बिजी हूँ। वो बिजी था इस वजह से उस पर टाइम नहीं था, वो डायरेक्ट आने वाला था। मैंने कहा चल कोई बात नहीं, इतना ही ठीक है, मैं इतने में इंजॉय कर लूँगी। सो मैंने इंजॉय करना स्टार्ट कर दिया था। वो भाई है गाय का दूध निकाल रहा है, मैं आपको दिखा रही हूँ। हम्म, ये है हम हम दादी के लिए चाय लाए थे, दादी यहीं थी, उनके लिए चाय भी लेकर आए थे, भाभी ने रख दी थी। तो ये है हमारा प्लॉट, मैं इंजॉय कर रही थी। संडे ऐसे ही इंजॉय, ये इंजॉय बहुत है मेरे लिए तो। छोटी छोटी खुशियाँ ही बहुत बड़ी खुशियाँ होती हैं। ज़रूरी नहीं है कि दूर दूर घूमने जाओ, घर से थोड़ी तो बाहर निकल कर आई, तो मैं यही इंजॉय कर रही थी। ये मेरे पापा और दादी की मेहनत जो दिन भर लगे रहते हैं इसी में, बोलते हैं घर की जैसी सब्जी का आनंद ही नहीं है। तो वो घर की जैसी सब्जी बनाने के लिए यहाँ पे बैगन, तोरई, लौकी, कद्दू सबकी बेल लगा रखी है और पौधे लगा रखे हैं। ये गेंदे के कितने सारे पौधे। मैंने भाई से बोला ज़रा थोड़ा वीडियो बनाना, मैं दीदी के पास सेंड करूँगी, तो वही बना रहा था। यहाँ पर देखो बैगन, बैगन के पौधे हैं, अभी कुछ टाइम बाद इनमें बैगन आएंगे। भाई बोल रहा था, मैंने कहा चल मुझे बैगन भी दिखाने के लिए लेकर आना, बोला ठीक है। तो यहाँ मैं बैठी हुई थी, जल्दी जल्दी में मैं स्लीपर भी नहीं पहन कर आई, ऐसे ही आ गई, घर जाके हाथ मुंह धो लूँगी। तो मैंने यहाँ पर दादी को दे दिया था फ़ोन, मैंने अम्मा थोड़ा पकड़ो ज़रा। सो मैं बाइक पे चढ़ती हुई, आप मुझे देख सकते हो किस तरह मैं बाइक पे चढ़ती हूँ। बहुत मेहनत सी लगती है, बट कोई नहीं, अब आदत हो गया, ऐसे ही मैं बाइक पे चढ़ चढ़ कर बैठती हूँ। भाई को पता नहीं है दादी के पास फ़ोन है, मैंने कहा चल उधर से लेके चल। अम्मा से बोला मैंने, लाना अम्मा ज़रा फ़ोन दो मेरा, जाते समय देखना छेड़ेगा भी और देखो छेड़ देता है। सो हो गया मेरा संडे एंजॉय। तो हम निकल रहे हैं घर के लिए, शाम का समय था। और देखो रास्ते में हमें इतनी सारी भेड़ें मिली, वाह, मैं इतनी सारी भेड़ों के बीच में से निकल रही थी, बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था, एंजॉय हुआ। सो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी प्लीज़ लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much, bye bye.